दुनिया भर के देशों को मानवाधिकार पर उपदेश देने वाले अमेरिका में नस्लीय हिंसा की आंधी चल रही है। कोरोना की महामारी से दुनिया की सुपर पावर अभी तक किसी तरह निपटने में लगी है, उसी दौरान वहां पर नस्लीय हिंसा की महामारी भी उफान पर है। california में एक भारतीय परिवार के चार लोगों की हत्या कर दी गई, जिसमें आठ महीने की एक बच्ची भी शामिल है। वहीं अमेरिका के इंडियाना राज्य में बीस साल के एक भारतीय छात्र को उसी के रूममेट ने मार डाला।
छत्तीस साल के जसदीप सिंह, सत्ताईस साल की जसलीन कौर, उनतालीस साल के अमनदीप सिंह को अमेरिका में गोली मार दी गई। ये वारदात अमेरिका के california में अंजाम दी गई। इस वारदात का सबसे डरावना पहलू ये है कि आठ महीने की आरोही को मारते हुए भी हत्यारे के हाथ नहीं कांपे। सिर्फ एक कातिल ने भारतीय मूल के इस परिवार के चार लोगों को अगवा करके बेरहमी से मार डाला। अमेरिका में भारतीय मूल के लोगों के खिलाफ नफरत की आंधी चल रही है। इसकी चपेट में एक भारतीय मूल का छात्र भी आ गया। अमेरिका के इंडियाना राज्य में भारतीय मूल के एक बीस साल के छात्र की उसके हॉस्टल में उसी के रूममेट ने मारकर हत्या कर दी। हत्यारे के वक्त मारा गया भारतीय छात्र वीडियो गेम खेल रहा था, तभी अचानक उसके रूममेट ने हमला करके उसकी जान ले ली। सवाल यह है कि जो भारतीय मूल के लोग अमेरिका की कामयाबी में अहम रोल निभा रहे हैं, माइक्रोसॉफ्ट, आई बी एम या फिर इंटेल, और तो और नासा और मेडिकल सेवाओं में भारतीय मूल के अमेरिकी लोग अहम रोल निभा रहे हैं। अमेरिका में भारतीय मूल के लोगों को सबसे ज्यादा अनुशासित और सभ्य प्रवासी माना जाता है। इसके बावजूद अमेरिका में भारतीय मूल के लोगों के खिलाफ जघन्य अपराध रुकने का नाम ही नहीं ले रहे। इस पंजाबी परिवार की हत्या को देखकर तो अमेरिकी पुलिस तक सहमी हुई है, जिसके जांच अधिकारी गुस्से में कहते हैं कि हत्यारे को जहन्नुम में खास जगह मिलेगी। सोचिए हत्यारे के मन में भारतीयों के लिए कितनी नफरत होगी कि उसने आठ महीने की बच्ची पर भी रहम नहीं किया। अब इस सी सी टी वी वीडियो को देखिए। ये वीडियो परिवार का आखिरी वीडियो है। इस वीडियो में हत्यारा भारतीय मूल के परिवार का घर का दरवाजा खोलता है और बाहर झांकता है। इस दौरान उसके हाथ बंदूक दिखती है। ये देखिए। अगली तस्वीर में जसदीप और अमनदीप दिखते हैं। उनके हाथ बंधे हैं और वो चुपचाप घर के बाहर खड़ी गाड़ी की पिछली सीट पर बैठ जाते हैं। इसके थोड़ी देर बाद हत्यारा एक बार फिर गन के साथ घर के बाहर निकलता है। इस वक्त वो जसलीन कौर और उनकी बेटी को जबरन ले जाता हुआ दिखता है।
ये परिवार पंजाब के होशियारपुर जिले के टांडा के हरसी गांव का रहने वाला है, जिसे तीन अक्टूबर को california के दक्षिणी हाईवे उनसठ के आठ सौ ब्लॉक से अगवा कर लिया गया। अमेरिका में यह पंजाबी परिवार ट्रांसपोर्ट का कारोबार करता था, जिसे कातिल मैनुअल ने बंदूक की नोक पर अगवा कर लिया। पुलिस ने बताया कि हत्यारा परिवार के ऑफिस में काम कर चुका था। यही नहीं, वो किडनैपिंग के मामले में सजा भी काट चुका था। लेकिन हत्यारे ने ऐसा क्यों किया, इसका पता अभी तक नहीं चल पाया है। इस वारदात के एक और सी सी टी वी वीडियो में जसदीप हत्यारे से आगे चलते हुए दिख रहा है। दोनों गेट की ओर जा रहे हैं। हत्यारे के हाथ में एक सफेद बैग है और वो पीछे मुड़कर देखता है। इसके बाद हत्यारे इस बैग से बंदूक निकालता है और चारों को अगवा कर लेता है। इस वारदात के बाद हत्यारे ने भी खुद को मारने की कोशिश की, लेकिन वो बच निकला। पुलिस को शक है कि परिवार ने उसे नौकरी से निकाला था, शायद इसी वजह से उसने इतनी बड़ी वारदात को अंजाम दिया। मारा गया परिवार पंजाब के होशियारपुर के टांडा का रहने वाला था। इस वारदात के बाद गांव में मातम है। इन दोनों भाइयों के माता पिता का रो रो कर बुरा हाल है, जिन्हें आसपास के लोग ढांढस बता रहे हैं। इस वारदात ने एक परिवार का सब कुछ छीन लिया है, क्योंकि दोनों बेटों का कत्ल होने से उनका परिवार बेसहारा हो गया है, माता पिता का सहारा छिन गया है। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने इस वारदात की उच्च स्तरीय जांच की मांग की है। इसे लेकर मुख्यमंत्री ने ट्वीट भी किया। हत्यारे ने जिस तरह से अपहरण के बाद मारे गए पंजाबी परिवार की गाड़ी को जलाया, ए टी एम कार्ड का इस्तेमाल किया, उससे पुलिस को लगा कि इस वारदात को पैसे के लिए अंजाम दिया गया। लेकिन जिस तरह से हत्यारे ने आठ महीने की बच्ची को भी मारकर एक बगीचे में फेंक दिया, उससे ये वारदात बताती है कि अमेरिका में भारतीय मूल के लोगों को नफरत की आंधी का शिकार होना पड़ रहा है। aaj tak ब्यूरो।
अमेरिका में हाल ही में अश्वेत लोगों के खिलाफ हिंसा में काफी बढ़ोतरी देखने को मिली है। पिछली बार के राष्ट्रपति चुनाव में तो ये एक बड़ा मुद्दा था, लेकिन अमेरिका में फैली यह बीमारी खत्म होने का नाम नहीं ले रही। चिंता की बात यह है कि इसकी चपेट में अब भारतीय मूल के लोग भी आ रहे हैं। भारतीय अमेरिकी एटीट्यूड सर्वे दो हज़ार बीस में बड़ा खुलासा हुआ। इसमें बताया गया कि अमेरिका में हर दो में से एक भारतीय के साथ भेदभाव होता है। इस सर्वे के अनुसार तीस प्रतिशत लोगों को यह लगता है कि त्वचा के रंग की वजह से भेदभाव होता है। वहीं अठारह प्रतिशत का कहना है कि लिंग या धर्म के आधार पर भेदभाव होता है।
पिछले साल अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा का अंतरिक्ष यान परसिवियरेंस मंगल ग्रह की सतह पर सफलतापूर्वक उतारा गया। इस कामयाबी में भारतीय मूल की स्वाति मोहन ने अहम भूमिका निभाई और अमेरिकी राष्ट्रपति ने उनके योगदान को सराहते हुए ये कहा। तो क्या अमेरिका में भारतीय मूल के लोगों का बढ़ता कद, बढ़ता दबदबा उन पर हमले की वजह है? क्या भारतीय मूल के लोगों पर हमला पीछे रह जाने की खींच है?
आम लोग छोड़िए, भारतीय मूल के अमेरिकी सांसद तक नस्लीय भेदभाव का शिकार हो रही हैं। पिछले महीने भारतीय मूल के अमेरिकी सांसद प्रमिला जयपाल को फोन पर धमकी मिली। अमेरिका में एक शख्स ने उन्हें फोन पर अभद्र टिप्पणी की और अपने देश लौटने की चेतावनी दी। अमेरिका में नस्ली हिंसा से जुड़े आंकड़ों में भले ही भारतीय काफी निचले पायदान पर हों, लेकिन उन्हें अमेरिका के हर हिस्से में इस तरह की हिंसा का शिकार होना पड़ रहा है। पिछले साल मई में एक स्कूल में भारतीय मूल के छोटे से बच्चे का स्थानीय बच्चे ने गला दबाकर धमकाया। इस दौरान क्लास के बाकी बच्चे आरोपी का हौसला बढ़ा रहे थे। अमेरिका में करीब चालीस लाख भारतीय रहते हैं, जिनकी औसत आय अमेरिकी लोगों से तकरीबन दो गुना है। अमेरिका में भारतीय मूल के लोगों की औसत आय एक करोड़ रुपए से ज्यादा है, जबकि अमेरिकी परिवार की औसत आय पचपन लाख रुपए सालाना है। अमेरिका में भारतीय मूल के लोग अमीर होने के साथ साथ ज्यादा पढ़े लिखे भी हैं। पच्चीस साल और उससे ज्यादा उम्र के उन्यासी फीसदी भारतीय मूल के लोगों के पास बैचलर डिग्री है, जबकि बाकी अप्रवासियों और अमेरिकी लोगों में ये आंकड़ा सिर्फ तैंतीस फीसदी है। बिजनेस, मैनेजमेंट, साइंस और आर्ट से जुड़ी नौकरियों में भारतीय बड़े पैमाने पर काम करते हैं। सत्या नडेला से लेकर सुंदर पिचाई जैसे भारतीय मूल के लोगों के हाथों में अमेरिका की बड़ी बड़ी कंपनियों की बागडोर है, जो भारतीय मूल के लोगों की कामयाबी में चार चांद लगाती है। ज्यादातर अमेरिकी भारतीय मूल के लोगों के योगदान की कदर करते हैं, लेकिन जो अमेरिकी प्रतियोगिता में भारतीयों से पिछड़ रहे हैं, ये सब उन्हें बर्दाश्त नहीं हो रहा। इसके बावजूद अमेरिकी सरकार भारतवंशियों का सम्मान कर रही है। जो बाइडन ने अभी तक अपने प्रशासन में अहम पदों पर एक सौ तीस भारतीय अमेरिकियों की नियुक्ति की है, जो अमेरिकी प्रशासन में भारतीय अमेरिकी समुदाय को मिला अब तक का सबसे बड़ा प्रतिनिधित्व है। अमेरिकी आबादी में भारतीय मूल के लोगों की हिस्सेदारी सिर्फ एक फीसदी है, लेकिन इसके बावजूद सरकार में बड़े और अहम पदों पर भारतीय मूल के लोग बैठे हुए हैं। सवाल यह है कि जो अमेरिका मानवाधिकारों पर दुनिया भर के देशों को उपदेश देता है, उसके नेता भारतीय मूल के लोगों पर बढ़ते हमलों पर खामोश क्यों?